C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का चौदहवां सबक।
सबक चौदह, हमारे त्यौहार। सफ़ा नंबर पिचासी।
हमारा मुल्क हिंदुस्तान त्योहारों का मुल्क है। यहाँ बहुत से मजहबों के मानने वाले एक साथ रहते हैं। हर मजहब के मानने वालों के मखसूस अकीदे और रस्म रिवाज हैं। सभी Tyohaar हर मजहब के मानने वालों के मखसूस अकीदे और रस्म रिवाज हैं। सभी Tyohaar खुशी और अमन का पैगाम देते हैं। ये Tyohaar हिंदुस्तानी तहजीब के मुख्तलिफ पहलुओं की नुमाइंदगी भी करते हैं। जो Tyohaar पूरे मुल्क में मनाए जाते हैं, उनमें होली, दिवाली, ईद उल फित्र, ईद उल अज़हा, क्रिसमस, गुरु नानक जयंती और रामनवमी वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। इलाकाई सतह पर मनाए जाने वाले अहम त्योहारों में जन्माष्टमी, बुद्ध पूर्णिमा, महावीर जयंती, ओनम, पोंगल, दशहरा और बैसाखी वगैरह हैं। आइए आज हम इनमें से कुछ अहम त्योहारों के बारे में आपको बताते हैं। राग रंग और मस्ती का Tyohaar होली हिंदुओं का मशहूर Tyohaar है। ये Tyohaar फागुन के महीने के आखिर यानी फरवरी मार्च में मनाया जाता है। होली का Tyohaar जाड़े का मौसम खत्म होने और मौसम गर्मा शुरू होने का ऐलान होता है। कहा जाता है कि हिरण्यकश्यप नाम का एक जालिम राजा था। उसने अपने बेटे प्रहलाद को जलाने की कोशिश की, लेकिन विष्णु जी की मेहरबानी से वो बच गया। इस कोशिश में प्रहलाद की बुआ होलिका जलकर खत्म हो गई। उसी दिन की याद में होली मनाई जाती है। होली से पहले लकड़ियां इकट्ठा करके एक खुली जगह पर अंबार की शक्ल में लगा दी जाती हैं। रात को मुहूर्त देखकर होली जलाई जाती है। अगले दिन रंग खेला जाता है, जो आमतौर पर दोपहर तक चलता है। होली का Tyohaar खास तौर पर नौजवानों और बच्चों के लिए आज़ादी और खुशियां लेकर आता है।
इस दिन लोग नफरत और नाराज़गी को भुलाकर रंग खेलते और आपस में गले मिलते हैं।
सफ़ा नंबर छियासी।
दिवाली हिंदुओं का सबसे बड़ा Tyohaar है। ये Tyohaar कार्तिक के महीने में, यानी अक्टूबर नवंबर में पूरे मुल्क में निहायत धूमधाम से मनाया जाता है। ये खुशहाली, रोशनी और मसर्रतों का Tyohaar है। खुशहाली की देवी लक्ष्मी का इस्तकबाल करने के लिए लोग दिवाली से पहले घरों को साफ करते और सजाते हैं। कहा जाता है कि दिवाली का Tyohaar पहली बार उस वक्त मनाया गया था जब रामचंद्र जी लंका के राजा रावण को हराकर अपनी राजधानी अयोध्या में दाखिल हुए थे। शहर के सभी लोगों ने चिराग जलाकर अपने राजा का इस्तकबाल किया था। यह Tyohaar बदी पर नेकी की फतेह की खुशी में मनाया जाता है। आज भी लोग घरों और बाजारों में बिजली के बल्ब, रंग बिरंगी मोमबत्तियाँ और मिट्टी के चिराग जलाकर रोशनी करते हैं और खुशी मनाते हैं। सबसे ज़्यादा खुशी बच्चों को होती है। वो नए नए कपड़े पहनते हैं, तरह तरह के पटाखे, फुलझड़ियाँ और अनार छोड़ते हैं। चरागों की झिलमिलाती रोशनी और आतिशबाजी के ये मिले जुले पुरकैफ नज़ारे देखने के काबिल होते हैं। ओनम फूलों का Tyohaar है। ये जनूबी हिंदुस्तान की रियासत केरला में सावन भादो यानी अगस्त या सितंबर में मनाया जाता है। इस दिन वहाँ के बाशिंदे राजा महाबली के ज़माने के अमन सुकून, खुशहाली और आपसी मोहब्बत को याद करके गीत गाते हैं।
सफ़ा नंबर सत्तासी।
इस मौके पर औरतें और लड़कियाँ घरों को साफ सुथरा करके खुशनुमा फूलों से सजाती हैं। राजा महाबली और विष्णु दोनों की पूजा की जाती है। पूजा के बाद घर के बुजुर्ग छोटों और दोस्तों को तोहफे में कपड़े देते हैं। ओनम के मौके पर कश्तियों की दौड़ काबिले दीद होती है। ये Tyohaar दरअसल सेकुलर और मिली जुली तहजीब की अक्कासी करता है। दस दिनों तक चलने वाला ये Tyohaar हर तरफ अमन और खुशहाली का समा बाँध देता है। पोंगल तमिलनाडु का खास Tyohaar है। ये तमिल महीने थाई यानी जनवरी फरवरी में मनाया जाता है। तमिलनाडु और केरला में इसे पोंगल और कर्नाटक में संक्रांति कहते हैं। पोंगल का लफ्जी मतलब है चावल की खीर, जो इस मौके पर गरीबों को खिलाई जाती है।
पोंगल दरअसल नई फसल के कटने से पैदा होने वाली खुशी, बेफिक्री और मसर्रत के इजहार का Tyohaar है। ये तीन दिन तक मनाया जाता है। पहला दिन भोगी पोंगल कहलाता है। इस दिन घरों की सफाई करके बेकार और पुरानी चीजों को जला दिया जाता है। दूसरा दिन सूर्य पोंगल है। इस दिन सूरज की इबादत की जाती है। Tyohaar का तीसरा दिन मुट्टू पोंगल है। ये मवेशियों की खिदमत का दिन है। शाम को मंदिरों में पूजा होती है, बाद में बैलगाड़ियों की दौड़ होती है। इस दिन पतंगबाजी भी होती है और शिकार भी खेला जाता है। ईद उल फित्र, जिसे मीठी ईद भी कहते हैं, मुसलमानों का सबसे बड़ा Tyohaar है। ये रमज़ान का महीना ख़त्म होने की खुशी में मनाया जाता है।
सफ़ा नंबर अट्ठासी।
जब रमज़ान की आखिरी तारीख को नया चांद दिखाई देता है तो अगले दिन बड़ी धूमधाम से ईद मनाई जाती है। ईद के दिन नमाज अदा करने से पहले एक मुकर्ररा रकम, जिसे फितरा कहते हैं, गरीबों में तकसीम की जाती है। इसीलिए इस ईद को ईद उल फित्र कहते हैं। ईद की सुबह को मुसलमान नए नए कपड़े पहनते हैं और इत्र लगाते हैं। ईदगाह और दूसरी बड़ी मस्जिदों में जाकर ईद की नमाज अदा करते हैं। नमाज के बाद एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देते हैं। अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को सिवैयाँ और मिठाई खिलाते हैं और ख़ुद भी उनके साथ बैठकर खाते हैं। दिन भर बड़ी चहल पहल रहती है। बच्चों की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहता। उन्हें तो बस ईदी वसूल करने में ही मज़ा आता है। ईद के दिन गैर मुस्लिम हजरात भी अपने मुस्लिम भाइयों को ईद की मुबारकबाद देते हैं और उनकी खुशी में बराबर के शरीक होते हैं। गरज ये कि ईद का Tyohaar पूरी इंसानियत के लिए रहमतों, आपसी मेल-जोल और खुशियों का ख़जाना लुटाता हुआ आता है। ईद उल फित्र की तरह ईद उल अज़हा भी मुसलमानों का एक मुक़द्दस Tyohaar है। ये ज़िल हिज्जा की दसवीं तारीख को मनाया जाता है। इसे बकरीद और ईद कुर्बा भी कहते हैं। खुदा ने पैगंबर हज़रत इब्राहीम को बशारत दी कि अगर तुम मुझसे सच्ची अकीदत रखते हो तो मेरे नाम पर अपने बेटे को कुर्बान कर दो। हज़रत इब्राहीम फ़ौरन हज़रत इस्माईल को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। गले पर जैसी ही छुरी फेरी कि अल्लाह के हुक्म से हज़रत इस्माईल की जगह एक दुम्बा आ गया। उसी कुर्बानी की याद में बकरीद मनाई जाती है।
सफ़ा नंबर नवासी।
ईद की तरह इस दिन भी मुसलमान नए नए कपड़े पहनते हैं। ईदगाह जाकर ईद की नमाज पढ़ते हैं और एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। घर वापस आकर कुर्बानी करते हैं। गरीबों और रिश्तेदारों में कुर्बानी का गोश्त तकसीम करते हैं। इस रोज़ हर तरफ खुशी का समा होता है। इन्हीं दिनों में मक्का मुअज़्ज़मा में हज अदा किया जाता है। 25 दिसंबर हज़रत ईसा की विलादत का दिन है। ईसाई इसे क्रिसमस डे और बड़ा दिन भी कहते हैं। वो इस दिन को बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। इस रोज़ ईसाई गिरजा घरों और अपने घरों में रोशनी का ख़ास एहतमाम करते हैं। रात को लोग ईसा मसीह की अज़मत और अकीदत के गीत गाते हैं। इस दिन कलीसाओं में ख़ास इबादत की जाती है। खुशहाल लोग गरीबों को तोहफे देते हैं। जगह जगह क्रिसमस मेले लगते हैं, जिसमें बच्चों के लिए खाने पीने की बहुत सी चीज़ें मिलती हैं। इस दिन घरों में क्रिसमस का पेड़ भी रोशनियों से सजाया जाता है। क्रिसमस की खुशी अकीदतमंदों के इजहार अकीदत और गरीबों की मदद का Tyohaar है।
सफ़ा नंबर नब्बे।
गुरु नानक जयंती सिखों का ख़ास Tyohaar है। सिख मज़हब के बानी गुरु नानक देव की पैदाइश के दिन ये Tyohaar मनाया जाता है। इस दिन गुरुद्वारों को खूब सजाया जाता है। गुरु ग्रंथ साहब का पाठ किया जाता है। प्रभात फेरियां निकाली जाती हैं। शाम को बहुत बड़ा जुलूस निकाला जाता है। रास्ते में जगह जगह शरबत, फल और खाने की चीजें तकसीम की जाती हैं। सारे रास्ते गुरु ग्रंथ साहब का पाठ होता है। बैसाखी भी सिखों का निहायत मशहूर और मारूफ Tyohaar है। ये तेरह अप्रैल को बैसाख के महीने में पंजाब में मनाया जाता है। ये मजहबी Tyohaar भी है और फसली Tyohaar भी। इसी दिन सिखों के दसवें और आखिरी गुरु गुरु गोबिंद सिंह ने खालसा पंथ कायम किया था। यही वक्त फसल कटने का भी है। इस मौके पर किसान बहुत मुतमईन, खुश और बेफिक्र नजर आते हैं। बैसाखी के दिन हर सिख के लिए गुरुद्वारा जाना लाजमी होता है। इस दिन पंजाब में जगह जगह मेले लगते हैं। नौजवान भांगड़ा नाच का मुजाहरा करते हैं, जो पूरी दुनिया में मशहूर है। इस दिन लड़कियां फसल से मुतालिक गीत गाती हैं।
सफ़ा नंबर इक्यानवे। मानी याद कीजिए।
अकीदा,
ईमान, पक्का यकीन।
अंबार,
ढेर, ज़ख़ीरा।
मुहूर्त,
किसी काम को शुरू करने का मुबारक वक्त।
बाशिंदा,
रहने वाला, बसने वाला।
इस्तकबाल करना,
खैर मकदम करना।
पुरकैफ,
लुत्फ और सुरूर से भरा हुआ।
समा बांधना,
रंग जमाना, लुत्फ पैदा करना।
मुकर्ररा रकम,
तय की गई रकम।
मवेशियों,
मवेशी की जमा, भेड़, बकरी, गाय वगैरह।
ज़िलहिज्जा,
इस्लामी कैलेंडर का बारहवां महीना, चाँद का बारहवां महीना।
ईदी,
वो रकम जो ईद के मौके पर छोटों को दी जाती है।
एहतमाम,
इंतज़ाम, बंदोबस्त।
विलादत,
पैदाइश, जन्म।
बशारत,
खुशखबरी, अच्छी खबर।
अज़मत,
बड़ाई।
प्रभात फेरियाँ,
किसी मकसद के तहत सुबह सुबह जुलूस बनाकर घूमना।
फसली Tyohaar,
वो Tyohaar जो फसल कटने के वक्त मनाए जाते हैं।
खालसा पंथ,
सिख मज़हब।
मारूफ,
मशहूर, जाना पहचाना।
मुजाहिरा,
दिखाना, जाहिर करना।
काबिल दीद,
देखने के काबिल।
लाजमी।
ज़रूरी। सफ़ा नंबर बानवे।
सोचिए और बताइए।
एक, त्योहारों से हमें क्या पैगाम मिलता है?
दो, होली का Tyohaar किस वाक़िए की याद दिलाता है?
तीन, दिवाली क्यों मनाई जाती है?
चार, ओणम का Tyohaar किस तरह मनाते हैं?
पाँच, पोंगल के लफ्जी मानी क्या हैं और ये किस इलाके का Tyohaar है?
छः, ईद का Tyohaar कब और क्यों मनाया जाता है?
सात, ईद उल अज़हा का Tyohaar किस कुर्बानी की याद दिलाता है?
आठ, क्रिसमस डे किसे कहते हैं?
नौ, गुरु नानक जयंती क्यों मनाई जाती है?
बुलंद आवाज से पढ़िए।
बाशिंदे,
अज़मत,
अकीदे,
मुकर्ररा रकम, खुशहाल,
पुरकैफ, ज़िलहिज्जा,
कुर्बान कर,
पैगाम,
ईद उल फित्र।
ईद उल अज़हा।
यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
नाराज़गी,
इस्तकबाल,
काबिल दीद,
पैगाम,
खुशहाली।
पुरकैफ।
सफ़ा नंबर तिरानवे। कॉलम अल्फ से कॉलम बे को मिलाइए।
अल्फ। एक, दिवाली का Tyohaar.
बे, लोग नफ़रत और नाराज़गी को भुलाकर रंग खेलते हैं और आपस में गले मिलते हैं।
दो, ओनम का Tyohaar.
बे हज़रत ईसा मसीह की अज़मत और अकीदत के गीत गाते हैं।
तीन, होली के Tyohaar में।
बे सिख मज़हब के बानी की पैदाइश की याद में मनाई जाती है।
चार, क्रिसमस डे के मौके पर।
बे बदी पर नेकी की फ़तेह की खुशी में मनाई जाती है।
पाँच, बकरीद का Tyohaar.
बे सेक्युलर और मिली-जुली तहजीब की अक्कासी करता है।
छः, गुरु नानक जयंती।
बे हज़रत इब्राहीम की कुर्बानी की याद में मनाया जाता है।
इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
खुशी,
फतेह,
रिहाई, नफ़रत,
नेकी, खुशहाल।
गरीब।
लिखिए।
सबक में लफ्ज़ खुशहाल इस्तेमाल हुआ है, जो दो लफ्ज़ों खुश और हाल से मिलकर बना है। इसी तरह खुश लगाकर पांच नए अल्फाज बनाइए। सफ़ा नंबर चौरानवे।
गौर करने की बात।
सबक में अमन सुकून इस्तेमाल हुआ है। यहाँ अमन सुकून के बीच में जो वाव आया है, उसके मानी और के हैं। इस सूरत में वाव को पहले लफ्ज़ के आखिरी हरूफ से मिलाकर बोला और पढ़ा जाता है, जैसे अमन व सुकून को अमन सुकून पढ़ा जाएगा। ऐसे दूसरे अल्फाज भी हैं जो इसी तरह पढ़े और बोले जाएंगे, जैसे लाला गुल, शान शौकत और रस्म रिवाज वगैरह।
अभी आप सुन रहे थे Apni Zaban भाग एक का चौदहवां सबक। इसके बाद सबक पंद्रह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.